Nilanjan News में आपका स्वागत है। किशोर कुमार का एक बेहद लोकप्रिय गीत है, koi हमदम ना रहा, कोई सहारा ना रहा, जो आज 50 साल बाद भी टाइमलेस क्लासिक कहलाता है। किशोर कुमार को वैसे भी दर्द में डूबे नगमे गाने में महारत हासिल थी और इस तथ्य को उनका ये गीत अपनी रिलीज के वक्त से लेकर आज के समय तक दोहरा रहा है। ये गीत उनके और मधुबाला के अभिनय से सजी 1961 में आई jhumroo फिल्म का है, जिसमें न सिर्फ इस फिल्म का फिल्मांकन उन पर हुआ था, बल्कि इसका संगीत भी उन्होंने ही दिया था। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस गीत को सबसे पहले उनके बड़े भाई अशोक कुमार ने गाया था, jhumroo बनने के लगभग 25 साल पहले आई एक फिल्म में। वो फिल्म थी जीवन नैया, जिसका नाम हिंदी फिल्मों के इतिहास में इसलिए अमिट है क्योंकि वो पहली फिल्म है जिसमें बॉम्बे टॉकीज वाले हिमांशु रॉय ने अशोक कुमार को बतौर हीरो कास्ट किया था। देविका रानी इसमें उनकी हीरोइन थी और फिल्म का संगीत उन पारसी महिला सरस्वती देवी ने दिया था, जिन्हें जद्दन बाई के बाद हमारी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की दूसरी महिला संगीतकार होने का रुतबा हासिल है। इस फिल्म में युवा दादा मुनि पर ही फिल्माए गए koi हमदम ना रहा को जे एस कश्यप ने लिखा था और अशोक कुमार ने इसे के एल सहगल से मिलती-जुलती आवाज में क्लासिकल अंदाज में गाया था। 25 साल बाद किशोर कुमार ने इस गीत की धुन को पूरी तरह बदल दिया और इस कदर कर्णप्रिय बना दिया कि सुनने वालों को सिर्फ उनका गाना याद रहा, अशोक कुमार नहीं। बाद के वर्षों में लता मंगेशकर ने भी किशोर कुमार को ट्रिब्यूट देने के लिए इस गीत को गाया और किशोर के सुपुत्र अमित कुमार ने भी, लेकिन सभी ने किशोर कुमार के वर्जन को ही नई आवाज दी।